नमस्कार, मैं सुनील आप सभी का EDUCATION PRABHA YouTube channel पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं उपस्थित हूं फिर से उच्च शिक्षा में। आज यशपाल समिति रिपोर्ट 2009 जो था उसके बारे में आज हम लोग संपूर्ण अध्ययन करेंगे। ये अत्यंत प्रासंगिक भी है और महत्वपूर्ण भी है, क्योंकि इसका जो गठन हुआ था, अर्थात जो यशपाल समिति रिपोर्ट है इसका जो गठन हुआ था वो आ, किसके द्वारा किया गया था, तो M H R D M H R D अर्थात मानव संसाधन विकास मंत्रालय जो उस समय हुआ करता था, उसके द्वारा इसका गठन किया गया। और इसके गठन का मुख्य अभिप्राय या मुख्य उद्देश्य क्या था, ये सबसे पहले जान लिए कि इसके, इसका गठन का जो मुख्य उद्देश्य था वो दो मुख्य पहलू, अर्थात एक यूजीसी और दूसरा ए ए आई C T E A I C T E। ये जो इसकी मुख्य भूमिका थी, अर्थात मुख्य कारण था या मुख्य उद्देश्य थे इस रिपोर्ट को बनाने का या इस समिति को बनाने का, इसका उद्देश्य ये था कि ये जो यूजीसी है और ए आई सी टी ई है, इसकी भूमिका की जांच करना, इन दोनों संस्थाओं की भूमिका की जांच करना और उच्च शिक्षा से संबंधित चीज़ों में सुधार करना, अर्थात उच्च शिक्षा जो भी है उसकी शिक्षा में सुधार करना और साथ ही एक सुझाव के रूप में प्रकट करना कि इसमें इसकी भूमिका आखिरकार क्या है, इसकी भूमिका कैसी है, इसकी भूमिका अच्छी है या बुरी है, इन सारी चीज़ों पर फोकस करके एक रिपोर्ट तैयार करना, एक सुझाव तैयार करना, एक इसकी मुख्य भूमिका थी। तो ये एमएचआरडी द्वारा ये फरवरी फरवरी 2008 को, फरवरी 2008 में इस एमएचआरडी द्वारा, मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा इस सम, समिति का गठन किया जाता है, जिसके कि अध्यक्ष, चूंकि इसके नाम से ही स्पष्ट है कि प्रोफेसर यशपाल इसके अध्यक्ष थे, जो कि यूजीसी के चेयरमैन भी हुआ करते थे, तो इसके अध्यक्ष थे और इन्हीं को, इन्हीं की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया जाता है। मुख्य भूमिका क्या थी कि यूजीसी और एआईसीटीई की जो भूमिका है इसकी जांच करना और उच्च शिक्षा में बदलाव करना और उसके साथ ही रिपोर्ट तैयार करना जो कि एमएचआरडी को सामने के सामने पेश करना, ताकि उस उच्च शिक्षा से संबंधित सुधार किए जाएं।
अब ये, ये जो, आ, इसका रिपोर्ट आया, ये तो फरवरी 2008 में इसका आ, किया गया, गठन किया गया। चौबीस जून, 24 जून 2009 को इस समिति ने रिपोर्ट सौंपी है, जिसके कारण से हम इसको 2009 के नाम से जानते हैं। क्योंकि आप सभी समझते हैं कि जब भी रिपोर्ट सौंपी जाती है मुख्य रूप से उसको उस, उसी वर्ष को हम लोग जानते हैं। खैर, तो जैसे कि यहाँ पर एमएचआरडी द्वारा जो गठन किया गया, यशपाल समिति के का गठन किया गया, तो इसने सबसे पहले इन दोनों की भूमिकाओं को बहुत ही असंतोषजनक माना। अर्थात इसकी भूमिका को, यूजीसी और एआईसीटीई की भूमिका को आज के समय में अप्रासंगिक माना, अप्रासंगिक माना और कहा कि इस, इन दोनों के स्थान पर आप किसका कर सकते हैं, तो राष्ट्रीय उच्च शिक्षा एवं शोध आयोग। इसका आप इन, इन दोनों की अपेक्षा आप एक ही, इन दोनों में इसका आप आ, क्या कीजिए, गठन कीजिए, राष्ट्रीय उच्च शिक्षा एवं शोध आयोग, जिसको कि एनसीएचईआर के नाम से जाना गया। अब ये एनसीएचईआर क्या था, तो national commission for higher education and research, national commission for higher education and research, इसको कहा, इस रिपोर्ट के द्वारा सबसे पहले कहा गया कि ये जो आज के समय में यूजीसी और एआईसीटीई संस्था है, ये आज के समय में अप्रासंगिक हो चुका है और आज के समय में आप एक आयोग का गठन कीजिए। वो कौन सा आयोग होगा, तो राष्ट्रीय उच्च शिक्षा एवं शोध आयोग, इसको, इसका गठन कीजिए, जिसको कि एनसीएचईआर कहा गया, national commission for higher education and research. अब इसको कहा गया कि ये एकमात्र बॉडी ऐसी होनी चाहिए जो कि सुपर पावर के रूप में काम करे। क्या?
मतलब ये एजुकेशन से संबंधित जितनी भी चीज़ें हैं ये सुपर, सुपर रेगुलेटरी के रूप में ये काम करे। ये जो संस्था होगी ये सुपर रेगुलेटरी के रूप में काम करे। अब ऐसा नहीं कि आप ये इसको दूसरे को अलग दे रहे हैं, तीसरे को अलग दे रहे हैं, ये सर्वोपरि हो। मतलब जितनी भी संस्थाएं हैं उच्च शिक्षा से संबंधित, ये सबका, सबके ऊपर ये होना चाहिए, अर्थात सबसे पहला कमान इसके अंदर होना चाहिए। अब इसमें कहा गया कि इसमें आप सात सदस्यीय, इसमें सात सदस्यीय इसमें ये कमेटी होनी चाहिए, इसका ये आयोग होना चाहिए जिसमें कि एक अध्यक्ष और बाकी सदस्य हों। और इसका गठन कौन करेंगे, तो कहा गया कि प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री, नेता प्रतिपक्ष और मुख्य न्यायाधीश। इसमें कहा गया कि इसके जो इसका जो इस सात सदस्यीय टीम का जो गठन करेंगे वो कौन करेंगे, तो एक प्रधानमंत्री होंगे, दूसरे नेता प्रतिपक्ष होंगे और तीसरे जो सुप्रीम कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं वो सारे मिलकर के इस एन सी एच ई आर आयोग का के सदस्य और उसके अध्यक्ष का चयन करेंगे। और ये सुपर पावर के रूप में, शिक्षा के सुपर पावर के रूप में काम करेगा। इसके अलावा कहा गया कि आप जो आईआईटी और एंड आईआईएम, ये जो आज के समय में आईआईटी है और आईआईएम है, इसको आप क्या कीजिए तो विश्वविद्यालय की संज्ञा दीजिए, इसको विश्वविद्यालय के तौर पर आप इसका गठन कीजिए ताकि इसमें बहुत सारे अलग-अलग प्रावधान हों, अलग-अलग संस्थान हों। और इसको क्योंकि ये बड़े संस्थान हैं और बड़े संस्थान को आप उसको पावर दीजिए ताकि वो अपनी दक्षता और शिक्षा को आगे बढ़ाने में सहयोग प्रदान करे। फिर इसने कहा कि ये जो जितने भी केंद्रीय विश्वविद्यालय, केंद्रीय विश्वविद्यालय जो हैं, केंद्रीय विश्वविद्यालय को आप ऐसे संसाधन प्रदान प्रदान करें जो कि वो क्या करे तो सभी प्रकार की जो शिक्षा है उसको वो संचालित करे। ऐसा नहीं कि आज के समय में क्या है कि मतलब अगर आपको इंजीनियर बनना है तो अलग, अगर आपको चिकित्सा शास्त्र में जाना है तो अलग, आपको अगर कला में जाना है तो अलग, आपको वाणिज्य में जाना है तो अलग, आपको अगर विज्ञान में जाना है तो अलग, इस प्रकार के अलग-अलग प्रकार के जो संस्थान हुआ करते हैं, वैसा नहीं। आप इन्हीं को जितने भी केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं उसको आप उसमें आप सारी व्यवस्था कीजिए ताकि सारी हर एक प्रकार की शिक्षा हो, जिसमें कि प्रबंधन की शिक्षा भी हो, उसमें टेक्निक टेक्नोलॉजी की भी हो, उसमें चिकित्सा की भी हो, उसमें आर्ट की भी हो, वाणिज्य की भी हो, कृषि को कृषि का हो, व्यावसायिक हो, अन्य प्रशिक्षण हो, बहुत सारे अलग अलग प्रकार के जो शिक्षा हुआ करते हैं, शिक्षण प्रशिक्षण जितने भी हुआ करते हैं, सारी चीज़ों को यहाँ पर उपलब्ध करवाई जाए। और इस इसका रेगुलेटरी बॉडी कौन रहेगा? तो इसका रेगुलेटरी बॉडी अर्थात सुपर पावर जितने भी होंगे, जितनी भी तरह की संस्थाएं होंगी, उसका सुपर पावर कौन होगा? तो NCHER होगा, जो कि सबका देखरेख करेगा। तो इसके विषय में कहा गया, NCHER के विषय में कहा गया कि जिस प्रकार से आप किसका चुनाव आयोग, आप जिस प्रकार से चुनाव आयोग आज के समय में है, उसी प्रकार से ये राष्ट्रीय उच्च शिक्षा एवं शोध आयोग भी होना चाहिए, NCHER भी होनी चाहिए, जो कि चूँकि आप देखते होंगे कि जो चुनाव आयोग है वो सुपर पावर के रूप में काम करता है चुनाव से संबंधित। तो चुनाव से संबंधित जितनी भी प्रक्रियाएं हैं उसके वो सुपर पावर के रूप में जिस प्रकार से काम करती हैं, उसी प्रकार से ये जो राष्ट्रीय उच्च शिक्षा एवं शोध आयोग होगा वो शिक्षा से संबंधित जितनी भी चीज़ें होंगी, खास करके उच्च शिक्षा से संबंधित, वो सारी चीज़ों का जो रेगुलेटरी रेगुलेट करने की ताकत हो वो इसके पास अर्थात NCHER के पास हो। फिर इसके अलावा ये जो यशपाल समिति थी उन्होंने डीम्ड यूनिवर्सिटी, किस कौन, तो डीम्ड यूनिवर्सिटी जितने भी हैं भारत के अंदर, उसमें इन्होंने कहा कि इसमें प्रमुख बदलाव की आवश्यकता है। प्रमुख बदलाव की जिस प्रकार से आज के समय में क्या होता है कि बहुत आसानी से किसी भी यूनिवर्सिटी को डीम्ड यूनिवर्सिटी की मान्यता दे दी जाती है, उसमें बहुत ज़्यादा बदलाव करने की आवश्यकता है, क्योंकि इसके कारण से, इन डीम्ड यूनिवर्सिटी के कारण से उच्च शिक्षा में अत्यंत गिरावट देखी जा रही है। तो गिरावट, गुणवत्ता में गिरावट न हो, इसके कारण से डीम्ड यूनिवर्सिटी की जो मान्यता है उसमें उसको जटिल बनाया जाए। उसको जब जटिल बनाएंगे आप तो उसको आप ठोक बजाकर जब आप देखेंगे, ठोक बजाकर जब आप उसको मान्यता देंगे तो निश्चित रूप से उच्च शिक्षा में एक बेहतर भविष्य का निर्माण होगा या बेहतर गुणवत्तापूर्ण शिक्षा वहाँ पर भी प्रदान किया जा सकता है, जिसके कारण से डीम्ड यूनिवर्सिटी के जो की जो मान्यताएं हैं उसमें सख्ती प्रदान अवश्यंभावी हो। फिर जैसे कि मैंने बताया कि उन्होंने बताया, रिपोर्ट में बताया गया कि जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उस यूनिवर्सिटी को इस प्रकार से, उस प्रकार से उसको ढांचा, उसका ढांचा बनाया जाए जिसमें कि प्रत्येक विषय को उसमें संलग्न किया जाए, वो चाहे कृषि से संबंधित हो, वो चाहे वोकेशनल शिक्षा हो, चाहे वो प्रबंधन की शिक्षा हो, चाहे वो मैनेजमेंट की शिक्षा हो, चाहे वो आईआईटी से संबंधित हो, विज्ञान से हो, वाणिज्य से हो, कला से हो, जितने भी जितने भी प्रकार की परीक्षाएं या जो शिक्षा होती है उन सारी शिक्षा की व्यवस्था यहाँ पर की जाए। तो मुझे लगता है कि बहुत कम समय में आपने बेहतर ढंग से यशपाल समिति रिपोर्ट को आपने समझा होगा। इसी प्रकार से पढ़ने के लिए आप EDUCATION PRABHA YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आपको आने वाली सभी वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद।